वर्ल्ड कप टीम में सिलेक्ट होने के लिए क्या कर रहे हैं दिनेश कार्तिक? विकेट की पर बल्ले बाज दिनेश कार्तिक को आस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाली वनड़े सीरीज के लिए टीम में शामिल नहीं किया गया है अब माना जा रहा है कि कार्तिक वर्ल्ड कप की रेस में पिछड गए हैं हाला कि दिनेश कार्तिक की राय इससे काफी अलग है दिनेश कार्तिक का कहना है कि उन्हें कभी भी लक्षेत करने में दिल्चस्पी नहीं रही है उनका कहना है कि अभी उनके सामने IPL है और वे कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए सरोश्वेष्ट प्रदर्शन करना चाहते हैं गौर तलब है कि भारत और नियुजीलेंड के बीच खेले गए आखिरी टीबीस मैच में लक्षे का पीछा करते हुए कार्तिक ने आखिरी ओवर की तीसरी गेंद पर एक रन नहीं लिया था इसके बाद कार्तिक मैच नहीं जिता सके जिसके लिए उनकी काफी आलोचना भी हुई माना जा रहा है कि इसी वज़े से कार्तिक को टीम से बाहर किया गया हाला कि मुखिल चैमन करता मैस की प्रसाद का कहना है कि कार्तिक अभी रेश से बाहर नहीं हुए है आपको बता दें कि कार्तिक आस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाली दो टीबी स्मैच के दौरान टीम में शामिल रहेंगे इसके साथ ही IPL में वे कुलकाता नाइट राइडर्स की कप्तानी करेंगे KKR 24 मार्च को संराइजर्स हैदरबाद से अपना पहला मुकाबला खेलेगी